Hi everyone, you are watching serial Siyapaa, जहां पे हम देते हैं आपको आप ही के फेवरेट शोज़ की इंटरेस्टिंग अपडेट। आज रात के आप सभी के फेवरेट serial yehainchahtein की कहानी में क्या कुछ खास होने वाला है, चलिए उसकी शुरुआत करते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है vaijanyi के साथ, जो कि बंटी से पूछती है Preesha वाकई में जिंदा है ना, और rudraksh कहाँ है, क्योंकि उसने कहा था रूही की माँ Preesha है। तभी वो उसके आगे सच बताने के लिए बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करती है। शारदा भी उसे कहती है हाँ बंटी, हमें सच जाना है, सच बताओ। बंटी दोनों के प्रेशर में आ जाता है और बता देता है कि हाँ Preesha जिंदा है। ये सब सुनकर vaijanyi काफ़ी ज़्यादा शॉक में आ जाती है। वो सोचती है कि नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है। तभी बंटी अपने आप में कहता है लेकिन मैं इससे ज़्यादा कुछ और नहीं बता सकता। शारदा कहती है कि क्या सच में Preesha जिंदा है, मुझे उसे देखना है, बंटी प्लीज़ प्लीज़ मुझे एक बार Preesha के पास ले चल। तभी बंटी कहता है लेकिन Preesha उसके घर पर नहीं है। तभी वो नोटिस करते हैं कि जो दरवाज़ा है वो लॉक्ड है। बंटी जाता है और मीना के पास जाता है और कहता है कि Preesha कहाँ है। तब उसे इन्फॉर्मेशन मिलती है कि Preesha तो शिमला के लिए जा चुकी है और वो बस स्टैंड के लिए भी निकल चुके हैं। दूसरी तरफ दिखाया जाएगा rudraksh Preesha को ढूंढता है। वो दोनों एक दूसरे को देखते हैं और टाइटल सॉन्ग प्ले होता है। फिर दोनों एक दूसरे के फेस को टच करते हैं। यहाँ पर rudraksh उसे यकीन करता है कि Preesha सच में जिंदा है और उसे हक करता है। वो कहता है अगर तुम जिंदा थी इतने सालों से तुम मेरे सामने क्यों नहीं आई, मैं तुम्हें पल पल याद करता था। rudraksh कहता है तुम्हें कुछ आइडिया भी नहीं है मैं कैसे जिया हूँ इन 5 सालों में तुम्हारे बिना। तभी वो कहता है तुमने मुझे झूठ बोल कर के टॉर्चर किया कि तुम मर गई हो, ऐसा कैसे कर सकती हो Preesha. यहाँ पर Preesha कहती है मेरे पास कोई और चॉइस नहीं थी क्योंकि मैं मुजरिम थी। तभी यहाँ पर rudraksh कहता है लेकिन हम दोनों मिलकर के लड़ते ना, तुम मेरे पास क्यों नहीं आई, मेरे पास तो आती। और यहाँ पर Preesha के बारे में कहता है क्या हुआ Preesha, तुम मुझ पर अब ट्रस्ट नहीं करती, इसलिए तुमने मुझे एक चांस भी नहीं दिया तुम्हें बचाने का। rudraksh कहता है मैंने तुम्हें कॉन्सर्ट के बाहर देखा था, फिर भी तुम नहीं आई, लेकिन तुम्हें पता है मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, तुम मुझसे कितना प्यार करती हो, फिर मेरे पास क्यों नहीं लौटी Preesha, क्यों? Preesha कहती है मुझे नहीं पता मैं तुम्हारे पास क्यों नहीं आई, लेकिन आज इस बात का सच है कि मैं शिमला जा रही हूँ और मुझे जाने दो। rudraksh कहता है कि नहीं, मैं तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ूंगा और मुसीबत में तो कभी भी नहीं, अब मैं तुम्हारे बिना जीने का सोच भी नहीं सकता, प्लीज़ प्लीज़ तुम मत जाओ Preesha. और यहाँ पर rudraksh Preesha के आगे गिड़गिड़ाता है और कहता है कि मुझे मत छोड़ो प्लीज़ Preesha. ये सब कुछ रूही नोटिस कर रही होती है और यहाँ पर रूही सोते सोते यहाँ पर उसकी नज़र पड़ती है rudraksh की रूही पर और कहता है क्या ये जो मैं सोच रहा हूँ वही सच है, रूही मेरी बेटी है। तभी वो डिसाइड करती है Preesha कि उसको सच बता देगी। तभी पीछे से Yuvraj आता है और कहता है rudraksh, रूही मेरी और Preesha की बच्ची है। ये सुनकर के rudra को जोरदार झटका लगता है। rudraksh कहता है शट अप, ये बकवास बातें बंद करो, मुझे पता है Preesha तुम्हारे साथ कभी भी कोई संबंध नहीं बनाएगी, ऐसा हो ही नहीं सकता।
दोनों Preesha का हाथ पकड़ते हैं। rudraksh कहता है छोड़ मेरी बीवी का हाथ। Yuvraj कहता है ये अब मेरी बीवी है, ये मेरी बच्ची की माँ है, इसीलिए तू छोड़ इसका हाथ। तभी rudraksh उसे पुश करता है, Preesha को साइड में ले जाता है। यहाँ पर rudraksh कहता है कि सुनो, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे सामने कुछ और फालतू ड्रामा हो। तभी Yuvraj कहता है rudraksh, रूही की ज़िंदगी खतरे में मत डाल, मैं कह रहा हूँ मेरे बच्चे और मेरी बीवी को मेरे साथ जाने दे, तू ये सब क्यों कर रहा है। यहाँ पर Preesha भी कहती है कि देखो रूही की ज़िंदगी खतरे में थी, इसीलिए मैंने ये सब किया, इसीलिए मैं तुम्हें सब बाद में बताऊंगी, प्लीज़ जाने दो। यहाँ पर rudraksh उसे रोकता है और वो कहता है कि नहीं, मैं नहीं जाने दूंगा, तुम झूठ बोल रही हो, तुम बोलो कि ये झूठ बोल रहा है Yuvraj, रूही मेरी बेटी है, इसकी नहीं। यहाँ पर जो rudraksh है वो बहुत ही ज़्यादा रोकने की कोशिश करता है Preesha को शिमला ना जाने से। और इधर दिखाया जाएगा कि rudraksh Yuvraj को अटैक करने की कोशिश करता है उसे रोकने के लिए, लेकिन Preesha उसे रोक लेती है और Yuvraj को साइड कर देती है। Yuvraj रिमाइंड करता है कि कैसे इसने पहले भी 5 साल पहले इन दोनों को अलग कर दिया था और अब वही ट्रिक दोबारा करनी पड़ेगी। अब वो कहता है कि रूही अब एक क्रिमिनल की बेटी कहलाएगी, क्योंकि यहाँ पर उसकी माँ तो जेल से भागी है और वो कुछ भी कह नहीं पाता है। इससे पहले Preesha को गुस्सा आ जाता है और rudraksh यहाँ पर खड़ा रहता है और वो Preesha के रिवर्ट का वेट कर रहा होता है। तभी Yuvraj कहता है कि हाँ हाँ कहो कहो, तुम्हारे पास तो कोई और चॉइस ही नहीं है, एक क्रिमिनल की बेटी कहलाकर कि रूही को तुम बड़ा करो। Preesha कहती है कि नहीं, मैं rudraksh से अब और झूठ नहीं बोल सकती, मुझे उसे सच बताना होगा। यहाँ पर जो Yuvraj है वो कहता है कि rudraksh तुम्हारी ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी में दोबारा मिलाने की कोशिश कर रहा है और तुम भूल गई हो, उसने vaijanyi से भी तो शादी कर ली है, अब तुम अपनी ही बहन की ज़िंदगी कैसे बर्बाद कर सकती हो rudraksh की लाइफ में वापस जा कर के। अब वो Preesha का दिमाग मैनिपुलेट करने की कोशिश करने लगता है। नहीं हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड, जिसके बाद कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स्ट रिपोर्ट में। ऐसी ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।